Hello friends, hashtag ask PS video series में आपका स्वागत है। आपको Export import रिलेटेड कोई भी क्वेरी है वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो, उसका आंसर मैं यहाँ पे वीडियो के माध्यम से दूंगा। फर्स्ट कमेंट है मिस्टर वांगसा का, सर क्लोथिंग और फुटवेयर import करने के लिए कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए अपार्ट फ्रॉम आईसी? तो आपको क्लोथिंग एंड फुटवेयर import करना है तो आईसी लगेगा और जीएसटी लगेगा। और पहली बार आप import करोगे तो आपको लगेगा एडी कोड रजिस्ट्रेशन लगेगा और भी बहुत सारे डॉक्यूमेंट लगेंगे, बट वो जो है आपका सप्लायर बनाएगा, आपको बनाने की जरूरत नहीं है। जैसे कि इनवॉइस लगेगा जो आपका सप्लायर देगा, पैकिंग लिस्ट लगेगा जो आपका सप्लायर देगा, उसके बाद जो certificate of origin by sea आएगा, बाय एयर आएगा तो एयरवे बिल लगेगा जो आपका सप्लायर देगा, उसके बाद टेस्टिंग रिपोर्ट लगेगा जो आपका सप्लायर देगा। तो आपको टेस्टिंग रिपोर्ट वगैरह सब चीजें जो है MSDS material safety data sheet, तो ये सारे डॉक्यूमेंट जो है आपको सप्लायर से लेने हैं। जनरली इंडिया में import करने के लिए आईसी लगेगा और लगेगा जीएसटी। नेक्स्ट कमेंट है मिस्टर अरशद का, is there any export duty in India? तो मैं आपको बता दूं इंडिया में Export ड्यूटी नहीं है, इंडिया के अंदर import ड्यूटी है। मतलब कोई भी सामान हम इंडिया में import करते हैं तो हमको import ड्यूटी भरना रहता है। बट जब हम Export करते हैं तो जनरली गवर्नमेंट जो है Export में बेनिफिट देती है, मतलब Export करने पे इंडिया में गवर्नमेंट के बेनिफिट मिलते हैं। नेक्स्ट कमेंट है मिस्टर मिहिर का, सर बायर क्रेडिट में माल मांग रहा है, एडवांस नहीं दे रहा है, तो उनके साथ डील करे कि नहीं? I am newly exporter. आप न्यूली एक्सपोर्टर हो और बायर एडवांस नहीं दे रहा है तो फिर यहाँ पे रिस्क है। तो एज ए न्यू एक्सपोर्टर आपको डील कैसे करना है? देखिए सबसे पहले आपको आपका बिजनेस प्रोफाइल अच्छा बनाना पड़ेगा, आपका सोशल मीडिया जो प्रोफाइल है वो अच्छा बनाना पड़ेगा, तभी जाके एक बायर जो है आपके ऊपर ट्रस्ट कर पाएगा और एडवांस पेमेंट देगा। यहाँ पे नए एक्सपोर्टर के साथ क्या होता है, उसका प्रोफाइल वगैरह होता नहीं है, उसका एक्सपीरियंस नहीं है, तो कॉन्फिडेंटली बात भी नहीं कर पाते। देखिए यहाँ पे दो चीज इंपॉर्टेंट है, एक है कॉन्फिडेंट और दूसरा है आपका प्रोफाइल। ये दोनों चीज होगा तभी जाके आपका जो है Export बिजनेस होगा। एज ए नए एक्सपोर्टर आपको बायर को ट्रस्ट दिलाना पड़ेगा। देखिए कोई गोस्ट एक्सपोर्टर के साथ धंधा नहीं करता जो दिखता ही नहीं है, सोशल मीडिया पे कहीं नहीं दिखता है, कोई उसका वेबसाइट वगैरह भी नहीं है, तो गोस्ट एक्सपोर्टर के साथ कोई बिजनेस नहीं करता है। आज के दिन में बिजनेस किसका होता है? जो दिखता है वो बिकता है। तो आपको मार्केट में दिखना पड़ेगा, ऑनलाइन आपको दिखना पड़ेगा। तो एज ए न्यू एक्सपोर्टर आपको थोड़ा टाइम लगेगा। देखिए मैं आपको जेन्युइन एडवाइस देना चाहूंगा कि भाई Export import business करना है तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट टाइम देना पड़ता है। जैसे जैसे आप मार्केट को टाइम दोगे उसी हिसाब से मार्केट को समझ पाओगे, बायर को समझ पाओगे, बायर की रिक्वायरमेंट को समझ पाओगे, और उसके बाद जो है आपका Export बिजनेस होगा और वो भी एडवांस में होगा। नए एक्सपोर्टर को एडवांस पेमेंट लेने के लिए यहाँ पे जो है मेहनत करना पड़ेगा, टाइम देना पड़ेगा, तभी जाके एक नए एक्सपोर्टर को यहाँ पे एडवांस पेमेंट मिलता है। तो मिहिर जी आपका क्वेश्चन है कि सर डील करे कि नहीं करे, तो पेमेंट टर्म सेफ है तो डील करना चाहिए, अगर पेमेंट टर्म सेफ नहीं है तो फिर डील नहीं करना चाहिए। बायर को बोल सकते हो कि मुझे एलसी दो। नेक्स्ट कमेंट है मिस्टर यशवंत का, give me name of platform where we find buyer for newcomer. तो आप जो है as a newcomer buyer find करना चाहते हो तो बी टू बी वेबसाइट जो है वहां से आप बायर फाइंड कर सकते हो, जिसके अंदर गो फॉर वर्ल्ड बिजनेस हो गया, इंडिया मार्ट हो गया, ट्रेड की हो गया, ऐसी जो बी टू बी वेबसाइट है वहां से आप बायर फाइंड कर सकते हो। नेक्स्ट आप जो है इंडियन एम्बेसी जो है वहां से बायर फाइंड कर सकते हो। नेक्स्ट आप जो है एग्जीबिशन से भी बायर फाइंड कर सकते हो। नेक्स्ट कमेंट है मिस्टर विशाल का, sir please tell me target country for this eco friendly plates and how to do packaging for this. तो आप इको फ्रेंडली प्लेट्स Export करना चाहते हो तो सबसे बढ़िया जो कोई कंट्री है वो है यूरोपियन कंट्रीज। आप यूरोपियन कंट्रीज के अंदर इको फ्रेंडली गुड्स को जो है Export कर सकते हो, वहां पे बहुत ही अच्छी डिमांड है और लोगों को जो है वहां पे इको फ्रेंडली प्रोडक्ट पसंद है और वो लोग अफोर्ड भी कर सकते हैं। देखिए मैं आपको बता दूं, इंडिया के अंदर भी इको फ्रेंडली की डिमांड है, बट यहाँ पे अफोर्ड करना आम आदमी के लिए बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि कोई भी इको फ्रेंडली प्रोडक्ट रहेगा वो महंगा रहेगा। तो यूरोप के अंदर जो है परचेजिंग पावर भी है, तो आप यूरोप के अंदर जो है इको फ्रेंडली प्रोडक्ट को Export कर सकते हो। नेक्स्ट कमेंट है मिस्टर एमडी फरजाद का, hashtag ask PS, sir currently I am exporting leather goods with trade licence, GST IEC and want to do other item too, do I need to make a separate trade licence and GST, what is the process, please reply. तो आप लेदर प्रोडक्ट Export करते हो, बहुत ही अच्छी बात है, और आप अदर प्रोडक्ट Export करना चाहते हो तो उसके लिए कोई सेपरेटली ट्रेड लाइसेंस नहीं लेना है। आप यही जीएसटी, यही आईसी से आप अदर प्रोडक्ट भी Export कर सकते हो। अगर आपका फूड प्रोडक्ट है तो आपको जो है अपेडा का आरसीएमसी लेना पड़ेगा। अगर आप पाइसिस Export करना चाहते हो तो पाइसिस बोर्ड का आरसीएमसी आपको लेना पड़ेगा। ट्रेड लाइसेंस दूसरा लेने की जरूरत नहीं है और मेन आईसी और जीएसटी भी सेम चलेगा। नेक्स्ट कमेंट है मिस्टर बी एस देसाई का, सर पाइसिस की पैकेजिंग कैसे होती है? तो मैं आपको बता दूं, पाइसिस का जो पैकेजिंग है ना वो डिपेंड रहता है कंट्री टू कंट्री। जनरली जो है बल्क पैकिंग में भी पाइसिस जाता है। मैं खुद भी पाइसिस में डील करता हूं तो मैं आपको यहां पे बता देता हूं, जनरली बायर जो है बल्क पैकिंग में मांगते हैं, उसमें भी वैक्यूम पैक करना पड़ेगा। पाइसिस में क्या होता है, एक बार खुलने के बाद फिर वो खराब होना शुरू हो जाते हैं, उसका सेल्फ लाइफ होता है। तो वैक्यूम पैक में पैक करेंगे तो उसका सेल्फ लाइफ ज़्यादा होता है। दूसरा जो बायर मांगता है वो अपने पाउच में मांगता है, 100 ग्राम का पाउच, 250 ग्राम का पाउच, 400 ग्राम का पाउच, वो अपनी ब्रांड में पैकिंग मांगता है। जैसे कि इंडिया के अंदर रामदेव मसाला हो गया तो उसका आप समझो 100 ग्राम का पाउच आता है, 500 ग्राम का पाउच आता है, 1 किलो का पाउच आता है। तो ऐसे जो है समझो 1 किलो का पाउच है तो एक कोरोगेटेड बॉक्स के अंदर 10 किलो, ऐसे 10-10 किलो के बॉक्स जो है आपको पाइसिस के भरने रहेंगे और Export करना रहेगा। या फिर बल्क में आप पैकिंग कर सकते हो, 10 किलो, 20 किलो, 25 किलो बायर जो मांगता है उस हिसाब से भी आप पैकिंग बल्क में भी कर सकते हो और पाउच में भी कर सकते हो। और भी Export import में कोई क्वेरी है तो वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो। और आप प्रैक्टिकल Export import सीखना चाहते हो तो हमारा जो ट्रेनिंग है एवरीथिंग अबाउट Export import को ज्वाइन कर सकते हो और प्रैक्टिकली लर्न कर सकते हो, जिसमें मैं ही सिखाऊंगा, पूरा सिखाऊंगा। Let's go global together. Thank you. Thank you for watching this video. क्या आप step by step practically export import सीखना चाहते हो? Then join advance level export import practical training everything about export import, जिसके अंदर 100% Export import सिखाने का गारंटी है with life time support. To registered call now. Let's go global together. Thank you.